तीक्री में सार्जनिक सोचाले वासंदे पड़सा जानिए क्या है माज़ा देश में प्रधानमंत्री नैंद्र मोदी की सरकार बनने के बाद सोचाले को लेकर सरगार संजीदा हुई लेकिन समय के साथ देश में सार्जनिक सोचाले की घार लगवग हर जगाधा खराप ही रहती है कुछ ऐसा ही हाल अलीगर के तीक्री गावमी स्च भारक में समय घ्रामी के अंतरजर्ट बने शार्जनिक तैonya का लेकिन इसमें पानी की सुगदा में बिना पानी को लोग जाए तो कैसे कुछ लोगों का कहना है सरजनिक सवचाले को नियमानी तो हो गया लेकिन यहां सुगदा नहोंने की वज़े से इसे चालू ही नहीं किया गया लेकिन जन परत्मिदी सरकार से लगातार पैसे हसूल रहें सुचाले बनने के बाद कोई अधिकारी भी से जाच करने को नहीं एक दूसरे पर आरोग परत्यारोग के बीच सुचालियों की साप सफाई होना तो दूर इस पर ताला लगा दिया लिया है इससे अस्थानिय निवासी से लेकर राधीर काफी परसान होते हैं लेकिन यन परत्मिदी और अधिकारी को कोई फर्क नहीं परता है साथियों नमस्ते आई ये डेली नीज की टीम आज यहां गाउन टीकरी में है जो ये आपके गंगिरी छितर के अंतिकरी परता है मैंने जब अभी यहां गाउं के लोगों से यहां पूछा तो उन्होंने बताए कि सारवजनिक सावचाला यहां दो साल से लवह बना हुआ है लेकिन आज तक इसमें न तो कोई समर है न पानी की विवस्ता है और जब आकर के देखा तो यहां की गाउं की जो महला है उन्हो नहीं है तो यह देखिए जो देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी और उताप देश के मुहिया यूग यादतनाथ की जो यह जो योजना है यह कितनी सफल होती हुए दिखाई दे रही है तो अभी में आई यह इन लोगों से अभी बात करता हूं आप यहीं की रहन आप अपर आप अपर आप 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 लेकिन उसके बाद में अभी तक ये चलता ही नहीं है गस्ते लग रहा है क्या नाम बताया अपने अबादा आलेश चीक धन्यवाद आपको यह तुमारा यह कौन था काम है तीकरी अच्छा यह बिलोग गंगेरी बिलोग गंगेरी है तो यह तुमारा ठीकरी में यह जो सारवजनिक सवचाल है जहां पर आप खरिये तो यह कितना समय हो गया बने हुए से किते हैं नहीं से अवह दो शाल से अभी यह चालू है इस लिए तक आए बने गाए लेकिन अभी चालू नहीं है ज़की के लिए अलीवच से मैं राजपाल से आरीए झाल झाल